इस वक्त की बड़ी खबर उतर प्रदेश से समाजवादी पार्टी ने बीजेपी को चुनाओ से पहले एक बड़ा जटका दिया है बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता ने पार्टी का साथ छोड़ दिया है अखिलेश यादब से मिलने पहुँचे हैं बीजेपी के प्रवक्ता यूपी बीजेपी के प्रवक्ता जैप्रकाश पांडे ने सपा की सदस्रिता ले ली है और बीजेपी को बाय बाय कह दिया है अनुसूचित मोर्चा के प्रदेश महमंत्री अशोक वर्मा भी साइकल पर सवार हो गई है अखिलेश यादब ने जैप्रकाश पांडे का पार्टी में सवागत किया है यूपी में ब्राहमड नेताओं पर सपा की नजर है और लगातार सपा अपनी ब्राहमड ब्रिगिट को मजबूत करने में लगी हुई है और इसी कड़ी में अब समाजवादी पार्टी ने फिर मजबूती हासल की है और बीजेपी के प्रवक्ता जैप्रकाश पांडे को सपा में शामिल किया गया है बीजेपी को जैप्रकाश पांडे ने बाय बाय कह दिया है और एक बड़ा जटका बीजेपी को समाजवादी पार्टी की तरफ से दिया दिया है चुनाव से पहले बीजेपी को ये जटका काफी कमजोर कर सकता है और समाजवादी पार्टी की ताकत बढ़ सकती है जैप्रकाश पांडे के अलाबा अनुसूचित मोर्चा के प्रदेश महमंत्री अशोक बर्मा भी साइकल पर सवार हुए हैं तो इस वक्त की ये बड़ी खबर राफमर ब्रिगिट को समाजवादी पार्टी लगातार मजबूत कर रही है और इसी कड़ी में बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता को समाजवादी पार्टी ने सदस्तिता दिलाई है और जो बीजेपी के प्रवक्ता है जैप्रकाश पांडे हो सपा में शामिल हो गए है